जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आप सभी का एक बार फिर स्वागत है आपके अपने सैनिक वेलफेयर यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज मैं आपके लिए एक बहुत ही इम्पोर्टेंट गुड न्यूज़ लेकर आया हूं, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि जवानों और पेंशनरों की पांच ऐसी मांगें जो विसंगतियां थीं, जिन पर डिस्प्यूट था, उनको मान लिया गया है। रक्षा मंत्री जी द्वारा एक कमेटी का गठन किया गया था, उसमें एक्सपर्ट लोग थे और उस कमेटी के सामने 84 ऐसी विसंगतियां थीं जो पेंशनरों और जवानों के मुद्दों से जुड़ी हुई थी। अब उस कमेटी की जो एक्सपर्ट कमेटी की जो स्टेटस रिपोर्ट है रिकमेंडेशन की, उसमें 26 मांगों की स्टेटस रिपोर्ट हमारे पास उपलब्ध है, जिसमें से पांच मांगे हैं जो पूर्ण रूप से एज it is जो डिमांड थी वो मान ली गई हैं। उनके बारे में मैं आज आपको जानकारी दूंगा। वो कौन-कौन सी मांगे हैं, उसमें किसको कितना फायदा होगा, ये आप ये पूरी रिपोर्ट देखने के बाद जान सकते हैं और अपना कैलकुलेट कर सकते हैं कौन-कौन उससे लाभान्वित होंगे, वो सब आप देख सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये है वो एक्सपर्ट कमेटी की स्टेटस रिपोर्ट जो रिकमेंडेशन की है। जैसा आप यहाँ देख पा रहे हैं 26 मुद्दे हैं, एक्सेप्टेड और इम्प्लीमेंटेड ये पांच मुद्दे हैं। उसके बाद एक मुद्दा ऐसा है जिसको एक्सेप्ट किया है कुछ प्रिंसिपल्स के साथ में, कुछ सिद्धांत के साथ में, सिद्धांतों के साथ में। कुछ ऐसे मुद्दे हैं सात जिनको पार्शियली आंशिक रूप से एक्सेप्ट किया है। और दोस्तों आठ मुद्दे ऐसे हैं जिनको बिल्कुल not accepted किया है। 26 की ये रिपोर्ट है, पूरे 84 मुद्दों की रिपोर्ट नहीं है और एक मुद्दे को डिफर किया है। तो इस तरीके से दोस्तों चार मुद्दे अभी इसमें ऐसे हैं जिनको अंडर एग्जामिनेशन, अंडर कंसिडरेशन रखा हुआ है। तो अब हम उन सिर्फ पांच मुद्दों की बात करेंगे जिनको एक्सेप्ट कर लिया गया है और या उनका इम्प्लीमेंटेशन भी हो चुका है, क्योंकि ये जो कमेटी का गठन हुआ था, ये गठन हुआ था सन 2015 में और आज 2022 है, यानी कि बीच में जो छः साल का समय निकला है, कुछ मुद्दे ऐसे हैं कि जो उस पीरियड में रिजॉल्व हो चुके हैं, उनके लिए आदेश आ चुके हैं और उनका इम्प्लीमेंटेशन भी हो चुका है। तो एक एक करके अब वो पांच मुद्दे कौन-कौन से हैं उनको देखते हैं दोस्तों। तो दोस्तों वो जो पांच मुद्दे थे उसमें था सीरियल नंबर तीन, सीरियल नंबर चार, सीरियल नंबर पंद्रह, सीरियल नंबर अठारह और सीरियल नंबर चौबीस। तो सीरियल नंबर तीन पे देखते हैं जो पहला मुद्दा है जो आपके सामने रिमार्क है एक्सेप्टेड पूर्ण रूप से, ये है disability benefit to voluntary retirees. It is hence recommended that disability pension may not be denied to pre 2006 voluntary retirees with the following in the backdrop. यानी कि disability pension का जो बेनिफिट मिल रहा था यहाँ पर विसंगति ये आई कि 2006 से पहले के जो पेंशनर थे, जवान थे, जिनको डिसेबिलिटी हुई, उनकी disability pension देने में उन्होंने बोला कि यहाँ डबल बेनिफिट हो रहा है और उस पर रोक लगाई। तो ये मुद्दा दोस्तों कई लोगों ने कोर्ट में उठाया। इस पर दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ने टिप्पणी की कि 2006 से पहले का हो या 2006 के बाद का, अगर किसी को इंजरी हुई है तो उसका पेन आगे या पीछे डेट से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, दोनों को एक समान पेन होता है, एक समान तकलीफ होती है। इस तरह से आप किसी के बेनिफिट को डिनाई नहीं कर सकते। दोस्तों ये मुद्दा सॉल्व हो गया और इसके संदर्भ में department of ex serviceman welfare की तरफ से एक आदेश भी जारी हो चुका है और ये मुद्दा पहले ही एक्सेप्टेड हो चुका है 2017 में। जो यहाँ ये लेटर है आप इसके सामने आप देख सकते हैं। अगर आपको चाहिए तो आप इसको PDF डाउनलोड करके स्टडी भी कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों इससे अगला वाला मुद्दा, तो देखिए दोस्तों ये है आपका दूसरा मुद्दा, सीरियल नंबर फोर, जो कि रिमार्क आप देख पा रहे हैं आपके सामने है, एक्सेप्टेड। मुद्दा क्या है? Illegal denial of pension benefits to pre 2006 retiree honorary Naib Subedar. The committee recommends the following to tackle this issue once and for all, since it has resulted in massive litigation which shall soon get further compounded due to the faulty policies. ये भी सेम उसी तरीके का मुद्दा है कि 2006 से पहले वाले जो एनसीओ हवलदार जिनको ऑनररी नायब सूबेदार मिला उनको, और जो 2006 के बाद में जिन एनसीओ को ऑनररी नायब सूबेदार से सम्मानित किया गया पोस्ट रिटायरमेंट, उनके बेनिफिट से जुड़ा हुआ है। और यहाँ पर सीधे शब्दों में अगर मैं ये कहूँ, इसका 2020 में क्लैरिफिकेशन भी आ चुका है और ये बेनिफिट चाहे 2006 से पहले का हो या 2006 के बाद का हो, सबके लिए एप्लीकेबल है। ये मुद्दा भी विभिन्न न्यायालयों में चला और चारों तरफ से ये जवानों और पेंशनर्स के फेवर में रिजल्ट आया और अब इसका गवर्नमेंट की तरफ से भी आदेश जारी किया जा चुका है। एमओडी का लेटर है, आप उसकी PDF डाउनलोड करके स्टडी कर सकते हो। अभी तक उनकी पेंशन स्लिप में वो रिफ्लेक्ट नहीं हो रहा है, किसी को कॉरिजेंडम Ppo नहीं मिला है और किसी किसी को एरियर प्राप्त नहीं हुआ है। तो ये अभी बहुत सारे केसेस हैं जो अभी तक पूर्ण रूप से जिनको इसका बेनिफिट नहीं मिला है। तो ये दो मुद्दे थे। तो दोस्तों बाकी तीन मुद्दों पर चलने से पहले एक महत्वपूर्ण जानकारी, और वो जानकारी ये है कि जिस तरीके से आप रेडियो पर समाचार सुनते थे, सुनते हो, गाने सुनते हो, ठीक उसी तरीके से अब आप अनेकों हजारों बुक्स कुकू एफएम पर सुन सकते हो, चाहे वो आपके डिफेंस से रिलेटेड हो, सर्जिकल स्ट्राइक की जानकारी हो, कारगिल वार की जानकारी हो, या जनरल मानिक शाह साहब की ऑटोबायोग्राफी हो, या फिर आप कोई रिलीजियस बुक सुनना चाहते हैं जैसे रामायण हो गई, महाभारत हो गया, या आप जनरल अवेयरनेस की बुक पढ़ना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं, या आप किसी हिस्ट्री के बारे में जानना चाहते हैं, वो इंडिया की हो चाहे एब्रॉड की हो, ये बुक्स आपको सुनने को मिल जाएंगी। कभी भी, कहीं भी, किसी भी टाइम आप सुन सकते हो। और ये इंग्लिश और हिंदी और बहुत सारी बुक जो हैं लोकल रीजनल लैंग्वेजेस में भी उपलब्ध हैं। लेकिन आपको इसके लिए कुक्कू एफएम पर चार सौ रुपये का एनुअल सब्सक्रिप्शन लेना होगा। अगर आप SAINIK50 कोड का इस्तेमाल करेंगे तो आपको ये सब्सक्रिप्शन एक सौ निन्यानवे रुपये में पड़ जाएगा एक साल के लिए, यानी कि पचपन पैसे पर डे से भी कम। लेकिन ये सब्सक्रिप्शन सिर्फ पहले दो सौ पचास लोगों को ही मिलेगा। तो आइए दोस्तों अब चलते हैं बाकी के तीन मुद्दों पर। तो आइए दोस्तों अब देखते हैं बाकी के पॉइंट्स। अब ये आपके सामने है, illegal denial of out patient medical facilities by service medical hospitals to non pensioners ex servicemen despite being approved by the ministry and the adjutant general's branch, सेना मुख्यालय की जो एजी ब्रांच होती है, and consideration of grant of modified ECHS facility to special short service commissions. यानी कि अब ये रिकमेंड कर दिया है कि जितने भी स्पेशल शॉर्ट सर्विस कमीशन हैं, स्पेशल कमीशन ऑफिसर्स हैं और जो द्वितीय विश्व युद्ध के वेटरन्स हैं, हमारे दिग्गज हैं, उनके लिए ईसीएचएस फैसिलिटीज़ को ग्रांट कर दिया है, यानी कि उनकी ये मांग भी मान ली गई है दोस्तों। ये अगला मुद्दा देखिए दोस्तों, non implementation of decision and floating of existing guidelines on implementation of judicial verdict. यानी कि बहुत सारे केसेस हैं जो न्यायालयों में जाते थे, यानी दोस्तों बहुत सारे केसेस हैं, विसंगतियां हैं जिनके अगेंस्ट में जवान और भूतपूर्व सैनिक न्यायालयों में जाते हैं और उनके जो डिसीजन आते हैं उनका इम्प्लीमेंटेशन नहीं होता है, उसके संदर्भ में है तो ये एक्सेप्ट कर लिया गया है। और यहाँ कहा गया है all efforts are being made to implement the court's orders in time after ascertaining legal opinion wherever is required. Said procedure is followed by consultation with legal adviser defence. यानी कि जो फॉर्मेलिटीज़ हैं उनको पूरा करके उनके जो कोर्ट के डिसीजन हैं उनको इम्प्लीमेंट करने का ये एक्सेप्ट कर लिया गया है। और कहा गया है no civil appeal is filed, यानी कि आगे उसके अगेंस्ट में सिविल अपील भी फाइल नहीं की जाएगी, ताकि जवान को, पेंशनर्स को समय पर न्याय मिल सके, उसकी जो डिमांड है वो पूरी हो सके। अब अगला मुद्दा देखिए दोस्तों, para 7.5, the committee recommended that ये जो मुद्दा है ये भी दोस्तों special short service commission officers, special commission officers और द्वितीय विश्व युद्ध यानी वर्ल्ड वार सेकेंड टू के जो वेटरन्स हैं, जो प्रीमेच्योर रिटायरीज हैं, उनको भी अब ई सी एच एस जो फैसिलिटीज है उसको ग्रांट कर दिया गया है और ये भी ऑर्डर पास कर दिया दोस्तों department of ex serviceman welfare की तरफ से, ये 2019 में, जिसका ये लेटर नंबर दिया है। आप इसकी PDF देखकर डाउनलोड करके आप स्टडी कर सकते हो। तो दोस्तों जो रक्षा मंत्री के एक्सपर्ट की जो कमेटी 2015 में गठित की गई थी उसकी जो स्टेटस रिपोर्ट आई है 26 पॉइंट्स पर, उसका जो रिकमेंडेशन हुआ है ये उसमें पांच ऐसे मुद्दे थे जो एज it is accept कर लिए गए हैं। ये थी उसके बारे में जानकारी। तो दोस्तों इसी तरह की जानकारी लेकर फिर आएंगे आपके लिए अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।